झटपट दुकान स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तक। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
आज agri कमोडिटीज की अगर बात की जाए तो आज agri कमोडिटीज में मिला जुला रुझान देखने को मिल रहा है। कुछ कमोडिटीज में गिरावट है तो कुछ में आज खरीदारी भी हावी होते हुए नजर आ रही है। तो सबसे पहले बात करें कैस्टर की, तो कैस्टर में आज निचले स्तरों पर एक बार फिर से खरीदारी देखने को मिली है और 7300 के पार एक बार कैस्टर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। ऐसे में 7300 के ऊपर अभी बाजार सस्टेन करता हुआ हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन दिखाई दे रहा है, लेकिन माना यह जा रहा है कि अगर 7400 के ऊपर सस्टेनेबिलिटी आती है तभी इसमें तेजी बनेगी। पिछले काफी समय से हम देखते आ रहे हैं कि कैस्टर सीड 7400 के ऊपर निकलता है लेकिन सस्टेन नहीं करता और वहां से गिरावट आती है जो कि 7200 से लेकर 7000 के स्तर दिखाती है। तो फिलहाल के लिए कैस्टर में हल्की खरीदारी आज इंट्राडे में बनती हुई जरूर दिखाई दे रही है। 7360 से 7380 तक हो सकता है कि अपसाइड एक बार बाजार जाता हुआ दिखाई दे, लेकिन हमारे हिसाब से अभी इसमें थोड़ा सा वेट करना चाहिए, कैस्टर में बाइंग को अवॉइड करना चाहिए। वहीं अगर बात करें बिनोला खल की, तो बिनोला खल में जैसा कि लगातार बताया जा रहा है कि ऊपरी स्तरों पर मुनाफा वसूली हावी हो सकती है और आज आप देखिए बिनोला खल 2700 के नीचे लुढ़क चुका है और आज 1.5% की गिरावट आज बाजार खुलते ही देखने को मिली है। हमेशा इस बुलेटिन में आपको यही बताया गया कि बिनोला खल में ऊपरी स्तरों पर बिकवाली करके चलने में मुनाफा देखने को मिल सकता है और जो हमारा टारगेट था 2600 से लेकर 2500 का, वो टारगेट हो सकता है आज आपको 2600 तक की गिरावट जो है आज इंट्राडे में देखने को मिले। और आने वाले समय में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कॉटन सीड oil के 2500 तक नीचे लुढ़क सकता है, तो अभी भी इसमें बिकवाली की रणनीति बनाई जा सकती है। 2700 के आसपास मिले तब भी इसमें बिकवाली का को लेकर चला जा सकता है और ऊपर में 2800 मैक्सिमम अपसाइड का एक मोमेंटम दिखाई देता है, उसके आसपास का एक स्टॉप लॉस बिकवाली की पोजीशन बनाई जा सकती है। वहीं अब नजर डालें अगर ग्वार के ऊपर, तो ग्वार में भी आज जबरदस्त गिरावट देखने को मिल रही है। लगातार बाजार गिरावट के साथ कारोबार करता दिखाई दे रहा है और 1% के आसपास आज भी ग्वार लुढ़कता हुआ दिखाई दिया है। गम 9000 के बेहद करीब है। ऐसे में आज इंट्राडे में एक्सपेक्टेड है कि 9160 से लेकर 9140 तक लुढ़क सकता है और अगले हफ्ते में थोड़ी बहुत रिकवरी के साथ बाजार खुलते नजर आ सकते हैं, लेकिन वहां पर नीचे में अभी भी ट्रेंड जो है वो 9000 तक एक्सपेक्टेड है कि ग्वार लुढ़क सकती है। वहीं अगर सीड की बात करें तो सीड भी 5000 तक लुढ़कती हुई दिखाई दे सकती है। और हमें लगता है कि ग्वार गम और ग्वार सीड में फिलहाल अभी करेक्शन जो है अभी आनी और बाकी है। ओवरऑल बहुत ज्यादा ऊपरी स्तरों से मार्केट लुढ़क चुका है, लेकिन अभी भी नीचे में जो सपोर्ट बनते हुए दिखाई दे रहे हैं गम जो है अगर 9,000 का लेवल तोड़ती है तो 8,800 तक नीचे जा सकती है। वहीं सीड भी 50,000 के नीचे अगर लुढ़कती है तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 4,800 तक नीचे लुढ़क सकती है। तो फिलहाल के लिए ग्वारगम, ग्वारसीड लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी निचले स्तरों पर बाइंग किया जा सकता है, लेकिन शॉर्ट टर्म स्ट्रेटेजी अभी भी बिकवाली की है और आज इंट्राडे में भी बिकवाली करके चला जा सकता है। वहीं अब नजर डालें अगर मसालों पर, तो मसालों में खरीदारी आई है, एक बार फिर से रौनक देखने को मिली है। हमेशा हमने मसालों में आपको बाइंग का रिकमेंडेशन दिया और आज आप देखिए एक बार फिर से मार्केट पॉजिटिव होता हुआ नजर आया है। सबसे पहले बात करें धनिए की, तो धनिए आज इंट्राडे में 11,800 के आसपास कारोबार करता दिखाई दे रहा है अभी के लिए, और एक्सपेक्टेड है कि आज 12,000 के ऊपर धनिया निकल सकता है। तो धनिए में बाइंग की पोजीशन अच्छी बनाई जा सकती है यहाँ से, और अगर अब 12,000 के ऊपर सस्टेनेबिलिटी आई धनिए में तो आपको 13,000 13,500 के स्तर धनिए में आने वाले दिनों में देखने को मिल सकते हैं। वहीं बात अगर जीरे की करें, जीरा ऊपर में 24,500 से 25,000 तक जा सकता है। जीरे में आज भी हमने खरीदारी आते हुए देखी है और 23,800 पर एक बार फिर मार्केट पहुंचा है और 24,000 के ऊपर आज इंट्राडे में एक्सपेक्टेड है कि एक बार टच हो सकता है और ऐसे में अगले हफ्ते में मसालों में एक अच्छी खरीदारी बनती हुई दिखाई दे सकती है। वहीं बात अगर हल्दी की की जाए तो हल्दी में एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है। सितंबर वायदा में हल्दी में बाइंग किया जा सकता है क्योंकि बाजार 8,000 के नीचे है और आने वाले दिनों में एक्सपेक्टेड है कि 8,500 से 9,000 के स्तर हल्दी में भी अगस्त महीने में देखने को मिल सकते हैं, यानी कि सितंबर वायदा में बाइंग पोजीशन बनाई जा सकती है। तो फिलहाल के लिए मसालों के अंदर खरीदारी की रणनीति रखनी चाहिए और मसालों में निचले स्तरों पर खरीदारी करके चला जा सकता है। और आज इंट्राडे में भी जो लेवल्स हमने बताए आपको, जैसे कि धनिया आज 12,000 से 12,200 तक ऊपर जा सकता है, जीरा 24,000 का स्तर छू सकता है, तो वही हल्दी आज 7,880 तक अगस्त वायदा ऊपर जाती हुई दिखाई दे सकती है। तो मसालों में आज खरीदारी करके चला जा सकता है। वहीं अगर बात खाद्य तेलों की की जाए तो खाद्य तेलों में लगातार ऊपरी स्तरों से दबाव बनता हुआ दिखाई दिया है और खाद्य तेलों में अभी भी बिकवाली बनी रह सकती है और फिलहाल के लिए खाद्य तेलों से दूरी बनाकर रखना चाहिए, इसमें खरीदारी को अवॉइड करना चाहिए क्योंकि पिछले हफ्ते भी हमने गिरावट आती हुई देखी और ये हफ्ता भी गिरावट बना रहा और उम्मीद की जा रही है कि नेक्स्ट वीक में भी खाद्य तेलों में गिरावट बढ़ती हुई दिखाई दे सकती है और प्राइसेस और नीचे जा सकते हैं। तो फिलहाल के लिए खाद्य तेलों में soyabean, sarson, इन सब में थोड़ा सा दूरी बना के रखिए, ऊपरी स्तरों पर मुनाफा वसूली हावी होते हुए दिखाई दे सकती है और आज इंट्राडे में मसालों में खरीदारी करके चला जा सकता है।
आपके प्रोडक्ट बेचने से आपकी सेल बढ़ाने तक। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।